हेलो बच्चों, हम integration की बात कर रहे थे, कर रहे हैं, अभी भी कुछ दिन करेंगे, ठीक है। कुछ फार्मूले हैं जिन्हें अप्लाई करना, जिन्हें प्रूफ करना हम सिखाने जा रहे हैं। पहले उन्हें फार्मूलों को देख लीजिएगा। कुछ फार्मूले हम पहले से जानते हैं, उनका कुछ वैल्यू, कुछ मतलब कुछ उनका रूप बदल देंगे तो वो फार्मूले बदल जाएंगे, ठीक है। पहले तो वो समझ लें आप। देखिए <clears throat> एक फार्मूला हमने पढ़ा है integral of one upon one plus x square d x. अगर इसका इंटीग्रल हो तो आपको देखने से मालूम होगा कि भाई इसका इंटीग्रल होता है टेन इनवर्स एक्स, ठीक है। अब मान लिया ये फार्मूला थोड़ा चेंज हो जाए, मतलब यहां पर ये तो हम पढ़ चुके हैं x की जगह कुछ और अगर x का फंक्शन है तो उसको t मान लेंगे, वो तो बात की बात है। अगर यहां पर a square plus x square हो जाए, जरा इस क्वेश्चन को अप्लाई करने का तरीका देखिए, ये कांस्टेंट का स्क्वायर प्लस वेरिएबल का स्क्वायर, मतलब जिसके रेस्पेक्ट में हम डिफरेंशिएट या इंटीग्रेट करते हैं उसको वेरिएबल मानते हैं, और सब चीजें कांस्टेंट होती हैं। तो देखिए यहां पर अलग अलग बुक में अलग अलग मेथड है, वो x को कुछ एज्यूम कर लेते हैं ए टेन थीटा वगैरह, हम कोई एज्यूम्पशन नहीं करेंगे, हम इस फार्मूले का हेल्प की हेल्प लेंगे। ये फार्मूला कहता है यहां वन होना चाहिए, तो ऐसा करते हैं कि हम इसको वन कर देते हैं। इसको वन करने के लिए क्या करना पड़ेगा, यहां से ए स्क्वायर कॉमन लेना पड़ेगा, ये आएगा one plus x upon a का होल स्क्वायर लिख दें, कोई दिक्कत कोई दिक्कत नहीं। तो ये जो ए स्क्वायर है ये तो बाहर निकल के आ गया, ठीक है। यहां पे आइए, यहां पर जो हमारा स्टैंडर्ड फार्मूला है वो है वन अपान एक्स स्क्वायर। यहां पर x की जगह लिखा एक्स अपान ए। मेथड ये बताया गया है कि x की जगह कोई और वेरिएबल हो तो उसको t मान लीजिए, कुछ एज्यूम कर लीजिए, शर्त यह है उसका डिफरेंशिएशन प्रेजेंट होना चाहिए। तो मैंने क्या किया, यहां पर x अपान ए को t assume कर लिया, तो x की वैल्यू क्या हो जाएगी ए टी। तो dx भी निकालेंगे तो dx की वैल्यू क्या होगी ए डी टी। तो ये हमने i मान रखा है तो यहां पर रख दे उठा करके। So I is equal to integral one upon a square तो बाहर हो गया, ये आएगा one upon one plus t square into a d t. एक ए से एक ए कट गया, वन अपान ए बाहर हो गया। अब ये फार्मूला तो बिल्कुल यही बन गया वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो ये हो गया टेन इनवर्स टी।
plus c, t का मान रख दो तो one upon a tan inverse x upon a plus c. <clears throat> ये हमने जो स्टैंडर्ड फार्मूले पढ़े हैं उनकी हेल्प से जो निकल पा रहे हैं वो हम निकाल रहे हैं, कुछ चेंज होगा तो बात की बात है, ठीक है। तो ये हमने पढ़ लिया। अब जरा आइए साइन इनवर्स एक्स के बारे में बात करते हैं। ये नोट कर लीजिए, याद भी कर लीजिए, बिल्कुल मेमोरी होना चाहिए। देखिए साइन इनवर्स एक्स किस फंक्शन का इंटीग्रल होता है, तो आप कहेंगे भाई one upon under root one minus x square, integral one upon under root one minus x square d x का इंटीग्रल होता है, यानी एक्स स्क्वायर का जो फंक्शन है एक्स का वो निगेटिव है, ठीक है। इसका इंटीग्रल क्या होता है, साइन इनवर्स एक्स। अब मान लिया यहां पर भी चेंज आ गया, यहां पर आ गया under root a square minus x square d x, यहां पर तो वन होना चाहिए, तो यहां से ए स्क्वायर कॉमन ले लो तो ए बाहर आ जाएगा, under root one minus x upon a का होल स्क्वायर। एक्स अपान ए कुछ होता है तो एक्स अपान ए को टी मान लो, तो एक्स की वैल्यू क्या हो जाएगी, a t a d t. So I is equal to integral, ये वन अपान ए बाहर, डी एक्स हो जाएगा ए डी टी, नीचे हो जाएगा one plus one minus t square under root, लिखा है sine inverse t, a a cut गया तो ये आ गया sine inverse t plus c. तो साइन इनवर्स टी की वैल्यू क्या होती है, एक्स अपान ए। अच्छा ये हम जानते हैं टेन इनवर्स एक्स और cot inverse x same type का इंटीग्रल होता है, साइन इनवर्स और कॉस इनवर्स सेम टाइप का होता है, उसमें कंफ्यूज मत होइएगा। ये साइन इनवर्स का हो गया प्लस सी। ये वो फार्मूले हैं जिनका स्टैंडर्ड फार्मूला हमको पहले से मालूम है, केवल कांस्टेंट की जगह ए स्क्वायर आ गया तो उसको हमने चेंज किया है। <clears throat> दूसरा अगला देखिए, अगला कह रहा है कि सेक इनवर्स वाला जो फार्मूला हमने पढ़ा है, तो हमने पढ़ा है कि integral one upon x under root x square minus one d x क्या होता है, ये सेक इनवर्स एक्स होता है या माइनस कॉसेक इनवर्स एक्स होता है। टेन इनवर्स एक्स और minus cot inverse x same type के इंटीग्रल का की वैल्यू होती है। अच्छा अब मान लिया वही चीज यहां पर भी आ गई, x under root x square minus a square. Confuse मत होइएगा कि कुछ लोग एजम्पशन ट्रिग्नोमेट्रिकल करते हैं, वो भी सही है, हम नहीं कर रहे हैं क्योंकि मेरे पास स्टैंडर्ड फार्मूला है, तो मैंने इसको इस फॉर्म में चेंज कर लिया, हमने इस फॉर्मेट में चेंज कर लिया। अब जरा ध्यान से देखिए, यहां से ए स्क्वायर कॉमन ले लीजिए तो बाहर ए निकल आएगा, ए एक्स अंडर रूट, ये हो जाएगा x upon a to the whole square minus one. X upon a को टी मान लीजिए, बस मान लीजिए, let x upon a is equal to t, x is equal to a t, d x is equal to a d t. तो I is equal to क्या हो जाएगा, देखिए ऊपर हो गया ए डी टी, नीचे एक ए है, x को ए टी लिखेंगे, एक और ए टी आएगा, a t under root t square minus one, एक ए से एक ए कट गया, एक ए बच, बच जाएगा, one upon under root t under root t square minus one. देखिए ये वही चीज लिखी हुई है सेक इनवर्स, तो ये सेक इनवर्स हो जाएगा, तो one upon a sec inverse t plus c, t का मान रख दो, तो one upon a sec inverse x upon a plus c. तो आपने तीन फार्मूले पढ़े, one upon one plus x square, तो अगर a square plus x square हो तो क्या होगा, एक साइन इनवर्स एक्स का पढ़ा और एक सेक इनवर्स एक्स का पढ़ा, ठीक है, कंफ्यूज मत होइएगा, टेन इनवर्स और कॉट इनवर्स सेम टाइप के इंटीग्रल होते हैं, ठीक है। अब कुछ और फार्मूले देख लेते हैं, कुछ फार्मूले और कुछ मेथड्स, इनका इस्तेमाल हम अगली एक्सरसाइज में करेंगे, इसलिए इसको बताया जा रहा है। देखिए I is equal to, अगर integral one upon x square minus a square हो, सावधान यहां प्लस होगा तो टेन इनवर्स, प्लस होने के केस में चाहे एक्स स्क्वायर पहले लिखा हो चाहे बाद में, कोई फर्क नहीं पड़ता। तो one upon x square minus a square हो तो कैसे इसको इंटीग्रेट करेंगे, एक तो फार्मूला लिख देंगे, हमको याद है फार्मूला क्या होता है, आपको भी याद होगा। दूसरा इसका मेथड, देखो इसको हल करने का जो तरीका है, एक तो पार्शियल फ्रैक्शन है, वो आगे बताया जाएगा, वहां वहां जब आप पहुंचोगे तो ये अपने आप हो जाएगा। दूसरा तरीका है कुछ इंटीग्रेबल कर दीजिए, इसको इंटीग्रल लायक कर दीजिए। जरा ध्यान से समझिएगा, अगर हम x square minus a square को one upon x plus a into x minus a कर दें तो, तो आप कहेंगे कोई फर्क नहीं पड़ता। खैर जरा न्यूमरेटर को देखिए, अगर मैं कह दूं x plus a minus x minus a तो कोई दिक्कत? तो आप कहेंगे वैसे तो दिक्कत कुछ नहीं है, अगर ब्रैकेट हम खोलेंगे तो आएगा x plus a minus x plus a, ये टू ए लिखा हुआ है, तो ये बाहर हम वन अपान टू ए कर दें, कोई दिक्कत? इंटीग्रल चल रहा है, तो आप कहेंगे कोई दिक्कत नहीं है, ये वन ही लिखा हुआ है, बस हो गया काम। यानी इंटीग्रेबल करने के लिए हमने कुछ इसमें चेंजेस किए, ये सोचना पड़ेगा आपको, ठीक है। इसका पार्शियल फ्रैक्शन से, आंशिक भिन्नों से डायरेक्ट भी हो जाएगा, ये बाद में बताया जाएगा। One upon two a integral, देखो इसको अलग अलग कर दो, x प्लस ए के अपान में आएगा x plus a into x minus a और minus x minus a upon x plus a into x minus a. ये दिख रहा है आपको, कैंसिल हो गया और ये इंटीग्रल हो रहा है। <clears throat> तो one upon two a integral, इसको one upon x minus a d x अलग करेंगे, ये ब्रैकेट बंद कर रहे हैं, और minus integral one upon x plus a d x अलग करेंगे, ये सॉरी यहाँ x माइनस ए कटेगा। अब देखो ये आप जानते हैं log x माइनस ए होता है, ये log x प्लस ए होता है, तो ये हो जाएगा one upon two a log x minus a minus log x plus a. Constant plus में रहेगा, वो लिखा हुआ हम लिख नहीं रहे। Log m minus log n, ये log m अपान n का फॉर्मूला होता है, तो ये हो जाएगा आपका, यहां लिखे दे रहे हैं one upon two a log x minus a upon x plus a. Log चूंकि मॉड में होता है, मॉड में लिखा हुआ है, तो समझ में आ गई होगी बात, ये मॉड है। तो one upon x square minus a square का फॉर्मूला होता है one upon two a log x minus a upon x plus a. X की जगह एक्स ही होना चाहिए <clears throat> और अगर कुछ और है तो टी मानेंगे, और कांस्टेंट आपके हाथ में है, फाइव है तो रूट फाइव का स्क्वायर लिख दो, जो भी कांस्टेंट है उसको स्क्वायर फॉर्म में लिख दीजिए, ठीक है। तो ये इंटीग्रल हो गया। एक और फार्मूला होता है, अगर ये माइनस साइन इंटरचेंज हो जाए तो इसको भी इसी मेथड से करेंगे, इसका डायरेक्ट फार्मूला हम केवल लिखे दे रहे हैं, यानी ये आपका फार्मूला हो जाए a square minus x square. ये टेन इनवर्स नहीं है, ध्यान रखिए वहां प्लस होता है और रूट में भी नहीं है, इसलिए साइन इनवर्स भी नहीं है। तो इसका फॉर्मूला होगा one upon two a log a plus x upon a minus x, इसको अपने आप कर लेंगे, ठीक है। तो ये फार्मूला आपका इसका हो गया, ठीक है। अब एक आध फार्मूले और देख लीजिए। <clears throat> अब जरा रूट के अंदर वाले फार्मूले बताने जा रहे हैं, सावधान। देखिए रूट के अंदर के अपान वाले फार्मूले हमने एक मेन पढ़ा है, one upon under root a square minus x square. अब अगर यहां प्लस हो जाएगा तो फिर ये फार्मूला डायरेक्ट अप्लाई नहीं कर सकते, हमको प्रूफ करना पड़ेगा। तो देखिए कैसे हम इसको करें। वैसे तो फार्मूले याद करने पड़ेंगे आपको, लेकिन मान लीजिए यही डेरिवेशन आ गया। देखिए I is equal to integral one upon under root a square plus x square d x, root के अंदर है, ध्यान रखिएगा। अब क्या करें, अब फिर कुछ नहीं, ए स्क्वायर कॉमन ले लें, यहाँ एक्स अपान ए लिख दें, लेकिन मजबूरी root one plus t square भी तो हमको नहीं आता है, तो क्या किया जाए, जरा देखिए ध्यान से।
हम करेंगे क्या इसमें, कुछ x को ऐसा मान लो कि रूट हट जाए, यहां प्लस लिखा है और प्लस में, अच्छा रूट हटने के लिए रूट के अंदर स्क्वायर होना चाहिए, तो प्लस के लिए मेरे पास ट्रिग्नोमेट्री में एक आइडेंटिटी है x is equal to tan theta. आप कहेंगे वेरी गुड, लेकिन a भी गड़बड़ है तो a tan theta, तो जब यहां रखेंगे तो ये हो जाएगा a square tan square theta और a square common लेंगे तो one plus tan square theta sec square theta हो जाएगा। तो dx की वैल्यू भी निकालनी पड़ेगी, तो क्या होगा a tan theta का differentiation sec square theta d theta रख दो यहां पर। So I is equal to integral <clears throat> one upon under root a square plus a square tan square theta into a sec square theta d theta. अच्छा अब देखो ध्यान से, यहां ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कॉमन लिया, रूट के बाहर हो गया ए, अंदर बचेगा one plus tan square theta, वो होता है सेक स्क्वायर थीटा, रूट के बाहर निकलेगा सेक थीटा और इंटू ऊपर क्या है a sec square theta d theta. एक सेक से एक सेक कट जाएगा, एक ए कट जाएगा, ये सेक थीटा डी थीटा हो जाएगा। और सेक थीटा का इंटीग्रल होता है log sec theta plus tan theta, ये मॉड में है और प्लस सी लिखा हुआ है। अब थीटा का मान रखा जाए, देखो ध्यान से, अब यहां क्लास नाइन्थ का कॉन्सेप्ट लगाइएगा। देखो अगर मैं ये ट्रायंगल बना देता यहां पर, तो tan theta क्या लिखा है, एक्स अपान ए लिखा है, और tan theta क्या होता है, परपेंडिकुलर अपान बेस, तो हाइपोटेन्यूज क्या निकलेगा, under root x square plus a square. तो यहां रख दो उठा करके, क्या आएगा लॉग सेक थीटा की वैल्यू क्या होगी, perpendicular sorry hypotenuse upon base, यानी हो जाएगा under root x square plus a square by a और plus tan theta x by a plus c. अब देखो ये ए ले लिया एलसीएम, तो ये आ गया लॉग मॉड है ये x plus under root x square plus a square whole upon a plus c. Log m upon n का फॉर्मूला होता है log m minus log n, यानी ये लिखा हुआ है log x plus under root x square minus plus a square और minus log a plus c. क्योंकि लॉग ए खुद में कांस्टेंट है और ये कांस्टेंट कांस्टेंट साथ मर्ज हो जाता है, यानी उस वो कांस्टेंट बन जाता है, तो केवल फार्मूला आएगा log x plus under root x square plus a square plus c. C मान लो, सी डैश मान लो, तो मेन फार्मूला इसका ये लिखा हुआ है log x plus root x square plus a square. ठीक है, अच्छा नोट करिए इसको।
अब अगर यहां पर <clears throat> अगला पार्ट देखिए, ये फार्मूले हैं, इन्हें थोड़ा याद भी रखना पड़ेगा, थे वो थोड़ा नहीं ज़्यादा याद रखना पड़ेगा, इनको अप्लाई किया जाएगा। <clears throat> अगर ये फार्मूला होता one upon under root x square minus a square, जरा साइन इनवर्स में कंफ्यूज मत होना, साइन इनवर्स में एक्स स्क्वायर निगेटिव होता है, तो आप कहेंगे ठीक है माइनस कॉमन ले लो, और रूट के अंदर माइनस कॉमन भी नहीं ले सकते हैं क्योंकि गड़बड़ हो जाएगा ना, रूट में निगेटिव आ जाएगी वैल्यू। तो यहां पर एक्स को क्या माने, यहां एक्स को माने ए सेक थीटा। क्यों? क्योंकि किताब में लिखा हुआ है, बुक में लिखा है, ऐसा थोड़ी होता है। Sec square theta minus one tan square theta होता है, ये ट्रिग्नोमेट्रिकल आइडेंटिटी होती है। तो dx is equal to क्या हो जाएगा, ए सेक थीटा का differentiation sec theta into tan theta into d theta. So जब यहां रखेंगे i is equal to, तो dx क्या हो जाएगा, a sec theta into tan theta upon under root के अंदर आइए जरा, यहां पर आएगा a square sec square theta minus a square. यहां अगर वन होता तो मैं यहां ए नहीं मानता, केवल सेक से काम चल जाता। यहां वन लाने के लिए हमको ए कॉमन लेना पड़ा जिस-, जिससे कॉमन हो जाए। देखिए अब मैं क्या करूंगा, ऊपर लिखा है a sec theta into tan theta d theta, नीचे ए स्क्वायर कॉमन लिया, रूट के अंदर ए आ गया, रूट में क्या बचेगा, sec square theta minus one tan square theta, तो टेन थीटा भी बाहर हो गया, टेन से टेन कट गया, ए से ए कट गया, फिर बच गया सेक थीटा। और सेक थीटा का इंटीग्रल हम जानते हैं log sec theta plus tan theta plus c. अब यहां पे देखिए, यहां से सेक थीटा की वैल्यू आएगी एक्स अपान ए, और जब हम कक्षा ना-, नाइन्थ का ट्रायंगल बनाएंगे ये एक्स अपान ए, ये आएगा under root x square plus a square. रखो वहां, यहां उठा करके, सॉरी सॉरी उल्टा लिख गए, एक्स अपान ए होता बेस हाइपोटेन्यूज अपान बेस, ये होगा एक्स अपान ए, ये आएगा under root x square minus a square, ये आएगा। तो ये क्या आएगा, लॉग सेक थीटा हो गया एक्स अपान ए, और टेन थीटा क्या होगा, perpendicular upon base, under root x square minus a square upon a plus c. यहां ए ले लिया एलसीएम, तो क्या आ जाएगा, log x plus under root x square minus a square upon a plus c, log m upon n, log m minus log n, तो ये माइनस में चला जाएगा, Log x plus under root x square minus a square हो जाएगा और minus log a. Log a चूंकि कांस्टेंट है, इसमें x नहीं है, तो ये कांस्टेंट ट्रीट होगा, तो ये इंटीग्रल आएगा log x plus under root x square minus a square plus c dash मान लो, तो ये इसका इंटीग्रल हो गया। ठीक है, तो ये कुछ फार्मूले हैं जिनका इंटीग्रल बताया गया, इन्हें थोड़ा सा मेमोरी में भी स्टोर करना पड़ेगा और इसका प्रोसेस भी देखना पड़ेगा। अब हम नेक्स्ट एक्सरसाइज हम अप्लाई करेंगे इसमें फार्मूले को, तो ये फार्मूले आपको याद रखने पड़ेंगे। ओके।